शुभ उसमें लिखा हुआ रहेगा रेफरेंसिंग बोल के। एक सेकेंड में बता देती हूँ कौन सा लेटेस्ट है। मेरा नाम होगा उसमें, शिवांगी लिखा हुआ रहेगा। दो फाइल्स है ना, एक फाइल में मेरा नाम लिखा हुआ है। That is the recent one. ये वाला I think ये C B two referencing file A I I think हाँ लेटेस्ट है। ठीक है, मैं दूसरा वाला हटवा दूंगी। चलो let's start. हमने लास्ट क्लास हमने लास्ट क्लास कर लिया था MCQs. Let's quick, हाँ, if we write the answers on our own then we see Krisha, generally you don't, but then uh, if you're even writing on your own, there are some parts which you have definitely taken, na? So it's to be on a safer side, please always mention, try to mention referencing in each question. चलो ये वाला क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। The number of units is given, total revenue is given, variable cost are constant at 6 and fixed cost is 200. Construct a table showing the price associated with each of the above number of units sold. तो ये टोटल रेवेन्यू में प्राइस कैसे निकालेंगे of each unit? Total revenue by number of units, ठीक है, एंड ये निकल जाएगा जैसे two twenty, one thirty, one thirteen वैसे कर करके पूरा निकल जाएगा। कैलकुलेट द थर्टीन नहीं, ये होगा तुम्हारा one eighteen I guess. Calculate the profit maximising output. तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग आउटपुट कैसे निकालोगे? आपका प्राइस प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग आउटपुट कहाँ होता है? जहाँ M R equals to M C होता है। तो आप लोग प्राइस निकाल लोगे, आप लोग एम आर निकाल सकते हो which is change in T R, and M C. M C कैसे निकलेगा?
नहीं, प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग तो आई थिंक आप total cost and total revenue को कंपेयर करके कर सकते हो, don't have to take out all these. So आप टोटल कॉस्ट निकाल लो, टोटल कॉस्ट दिया हुआ है 200, सब में ऐड होगा 200 प्लस 6 इंटू 10, 6 इंटू 20, वैसे करके टोटल कॉस्ट आ जाएगा टोटल रेवेन्यू है। जहाँ पे भी T R minus T C is the highest, that's your profit maximising. Quickly solve करो इसको। Calculate the profits at profit maximising, ये सेम आ जाएगा उसी को यूज करके। Calculate the average variable cost. Average variable cost कैसे निकल जाएगा आपका, अ, total variable cost is 6 into this divided by, um, average variable cost तो आई थिंक 6 ही रहेगा ना, because variable cost तो कांस्टेंट बोल दिया है। हम्म। Determine the short run level of output at which the profits are 100. करो इसको, प्राइस निकालो, टीसी निकालो, एवीसी निकालो, है ना। तो ये देख लो, प्राइस आ गया, मैंने मैं आंसर दिखा देती हूँ। देखो प्राइस आ गया, क्वांटिटी सोल्ड है, तो सबसे पहला हो जाएगा प्राइस निकाल दिया, सेकंड वाला बोले प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग आउटपुट निकालने, तो टीसी निकालना, एक बार टीसी वाला कॉलम बनाना, 40 यूनिट्स पे बोल रहे हैं ये। टीसी एक बार बताओ क्या आ रहा है। If your AVC is constant, your MC will also be constant. यहाँ MC will be 66666. आप समझ रहे हो क्यों 6666 होगा? क्योंकि कांस्टेंट बोल दिया है ना वेरिएबल कॉस्ट, तो चेंज इन टीवीसी is 6 का ओनली। तो आप एमआर निकाल के भी कर सकते हो इफ यू वांट, जहाँ पे आपका एमआर इक्वल्स टू एमसी आ रहा हो। एंड एमआर कैसे निकलेगा? चेंज इन टोटल रेवेन्यू 160, 120, है ना। एमसी एक्चुअली मल्टीप्लाई होगा, जैसे 6 इंटू 10 वैसे करके हो जाएगा, तो 60 60 60 आएगा ये।
This is 60 plus 20, 80, this is 60, this is 0, this is minus 40. तो 60 यहाँ पे 40 यूनिट्स पे ही आ रहा है, देखो, है ना। सो, ये हो गया आपका 40 यूनिट्स पे। एंड क्या आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग लेवल है, तो 40 यूनिट्स पे आपका टोटल रेवेन्यू 560 है। टोटल कॉस्ट कैसे निकालेंगे, 6 into forty plus 200, 240 plus 200 is 440, 440, 560 minus 440, 120 है क्या, देख लो एक बार। यस 120। ये मैंने बोल दिया कि average variable cost at profit maximizing point, this is the profit maximizing point. Average variable cost क्या होता है, total, uh, total variable cost by revenue. Total variable cost कैसे निकालोगे, 6 into forty, uh, by number of units, तो 6 ही आ रहा है क्योंकि कांस्टेंट है, तो ये आपका 6 हो जाएगा। Determine the short run level of output at which the profits are 100। तो प्रॉफिट्स 100 किस पोजीशन पे आ रहे हैं, देखो एक बार, प्रॉफिट्स 100 किस पोजीशन पे आ रहे हैं, कैसे निकालोगे प्रॉफिट्स 100? प्रॉफिट्स 100 कैसे निकालोगे, टोटल रेवेन्यू एंड टीसी है, तो कंपेयर कर लो कि प्रॉफिट्स आपका 100 कब कौन से लेवल पे आ रहे हैं, बताना। Correct, T R minus T C so should be 100, कौन से पॉइंट्स पे आ रहे हैं, 30 एंड 50 यूनिट्स पे आ रहे हैं। Okay good, 30 and 50 units, very good. So this is a very easy question, है ना। Clear, any doubt in this? It should be done very quick. अब आप इसमें टाइम नहीं वेस्ट कर सकते हो। क्विकली Excel में टेबल बना लिया, फॉर्मूला एक एक लाइन लिख दिया and just write the final answers. एक एक मार्क के लिए ज्यादा explanation is not required. Outline the long run relationship between marginal cost and price and between the average cost and price for each of the following market structures. Marginal cost and price, average cost and price. Assume that under a monopoly, the firm is able to earn excess profits. तो monopoly में the firm is able to earn excess profits, ये हमें assumption है। Perfect competition में क्या होता है, MC is चारों चीजें इक्वल होती हैं, MC, price and AC। तो आप लोग बोल दोगे कि प्राइस रिमेन्स, प्राइस टेकर है, price remains constant, its price remains constant, total, uh, change in your, uh, MC तो नहीं बोला है, एमआर तो नहीं बोला है, हाँ प्राइस is constant, ये एक बार हटाओ। And again we know that profit maximising point is, uh, price is equal to MC.
है ना। एंड इसमें अब आप लोग को short run long run concept बताना पड़ेगा एसी के लिए, क्योंकि एसी कैसे कंपेयर करेंगे, तो आप लोग बोलोगे लॉन्ग रन में AC will always be two marks है ना, तो कैसे बोलेंगे, आपको थोड़ा लॉजिकली सोचना पड़ेगा। तो जब भी कुछ नहीं समझ में long run short run concept तो बहुत इंपॉर्टेंट होता ही है, हमने पढ़ा इको में। तो यहाँ लॉन्ग रन में हम लोग बोल सकते हैं AC is equal to price because हम लोग नॉर्मल प्रॉफिट्स अर्न करते हैं। शॉर्ट रन में it can be greater than, less than और इक्वल टू एनीथिंग, ठीक है, बट ये इक्वल होता है। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में अगेन प्राइस टेकर नहीं है, तो ऐसा होता है प्राइस is falling, but तो इस केस में price is greater than MC, है ना, AR is greater than MC. Why? Because MC is equal to MR is the profit maximizing level. If you remember, ये आपका AR है, ये आपका MR है और ये आपका MC है। तो इस पॉइंट पे है, तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग पॉइंट पे obviously price is greater than, ये आपको क-, अच्छे से लिख के समझाना है। MR equals to MC होता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग है, MR is less than price, तो आपका MC is also less, uh, less than price. ये आपने बोल दिया। अब अगेन एसी वाला कॉन्सेप्ट दोनों होगा, शॉर्ट रन लॉन्ग रन, क्योंकि अगेन मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में शॉर्ट रन में normal uh, anything can be earned, whereas long run में firm is only making, monopolistic competition में फर्म इज ओनली मेकिंग। ऐसा कुछ है क्या मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, कोई बता सकते हैं मुझे? लॉन्ग रन में मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का क्या होता है? नॉर्मल प्रॉफिट, तो आप लोग वैसे लिख दोगे। मोनोपोली में क्लियरली बोला एक्सेस प्रॉफिट, तो मोनोपोली में अगेन सेम थिंग, ये रिलेशन मेंटेन रहेगा, but again AC and P के लिए आप लोग बोलोगे generally price will be higher than AC because monopoly में generally they will be making excess profits, that is what they are saying. ठीक है, इसको रीड कर लो, देखो देखो लॉन्ग रन यूज किया है, टू मार्क्स के लिए इतना लिखने से मार्क्स नहीं मिलेगा, एटलीस्ट टू थ्री पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे। तो शॉर्ट रन का भी एक लिखना पड़ेगा, लॉन्ग रन का भी लिखना पड़ेगा, एंड इसका तीन चार तीन लाइंस लिखने पड़ेंगे इनफैक्ट। ठीक है, तीन चार लाइंस आपको लिखने पड़ेंगे, बस कॉपी पेस्ट कर करके चेंज करना है आपको, टाइप करना है फटाफट। जो मैंने बोला वो आपको टाइप करने में पांच मिनट ज्यादा नहीं लगेगा। Six mark question, five minutes to write, not more than that. देख लो वही बोला है, ठीक है, चलो नेक्स्ट आ जाओ। हाँ बोलो कृषा।
मैम इसके प्रीवियस क्वेश्चन में जहाँ पे सम था हम लोग ने डायरेक्ट आंसर दिया, तो हम लोग को सारी स्टेप्स बताने थे कि कैसे आंसर आया या डायरेक्ट हमें भी आंसर लिखना है?
नहीं प्लीज, ये क्वेश्चन मुझसे लास्ट टाइम पूछा जा रहा है कि मैंने हर बार बोला है एग्जामिनर्स रिपोर्ट, is an indicative solution. ये आपको खाली एक आइडिया देता है। ये अगर आप आंसर लिख के आओगे आपको मार्क्स नहीं मिलेगा। आपको इलेबोरेट करना है। यहाँ पे जैसे मैंने बोला इलेबोरेट करना है, यहाँ पे आप लोग वो टेबल पेस्ट कर दोगे, ऊपर ऊपर लिख देना कि कैसे निकाला है, प्राइस कैसे निकाला, टोटल रेवेन्यू बाय क्वांटिटी, तो equals to T C T R by quantity, तो ये पूरा सॉल्व कर दिया। वो वर्किंग्स आने चाहिए, बट बेसिक आएँगे क्योंकि वन वन मार्क के हैं। अब इसमें आप लोग फोर्टी यूनिट्स किस बेसिस पे बोल रहे हो, अ, मतलब आप लोग कंपेयर कर रहे हो, तो यहाँ पे खाली एक लाइन लिखोगे कि where T R equals to T C, T R minus T C is maximum, profit is maximised, answer forty units, एक ही लाइन लिखा, ठीक है। इसमें क्या लिखोगे, I think, uh, question was the profit, तो T R minus T C at forty units is one twenty, ठीक है। एक column T R minus T C का भी बना देना if you want. So this you can do in Excel very quickly, just need to show one line में, फर्स्ट लाइन में कि क्या आपके, uh, फॉर्मूलाज हैं, राइट। तो एक एक लाइन लिखना पड़ेगा। आ जाओ next. State for each of the following cases concerning good X, substitution effect, income effect, overall effect on the demand for good X for a fall in price of X. तो ये आपका तीनों के लिए आपका प्राइस फॉल हो रहा है गुड एक्स का। एक एक करके मुझे सब लोग बताएँगे कि इसका क्या इम्पैक्ट आएगा। They have just asked for state. State बोला है तो एक्सप्लेन नहीं करना है, खाली स्टेट करना है, एक्सप्लेन नहीं करना है। चलो गो अहेड, एक एक करके सब लोग अनम्यूट करके बताओ। इंफीरियर गुड का कौन बताएगा? तीनों चीजें बतानी है आपको, आपको समझाना कुछ नहीं है। स्टेट जब बोलता है तो आपको खाली एक एक लाइन लिखना है। सब्स्टिट्यूशन, इनकम, ओवरऑल। बोलो।
मैम, इंफीरियर गुड के लिए substitution effect will be positive क्योंकि डिमांड राइज हो जाएगा if the price decreases, and income effect में the demand will fall क्योंकि परचेसिंग पावर कम हो जाएगा, एंड नेट डिमांड will increase क्योंकि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट का ज्यादा होगा wait.
हम्म, Price of X is falling, inferior good में you are saying substitution effect is positive. What do you mean by positive? Positive मतलब कि ये भी कम हो रहा है, डिमांड भी कम हो रहा है,
नहीं, डिमांड राइज हो रहा है तो नेगेटिव सर। सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट में the demand is increasing if the price is falling, so negative effect.
ठीक है। So substitution effect will, uh, basically Increase the quantity demanded तो नेगेटिव, ठीक है। Income effect will
Income effect will be positive क्योंकि demand will decrease.
correct, क्योंकि इंफीरियर गुड है तो as your income increases it will go down, ठीक है। एंड ओवरऑल किसका इम्पैक्ट ज्यादा होता है?
सब्स्टिट्यूशन का इम्पैक्ट ज्यादा होगा क्योंकि इनकम है।
करेक्ट, करेक्ट, तो फिर it will increase, very good. तो आपको अगर आप लोग पॉजिटिव नेगेटिव वर्ड्स में कंफ्यूज हो कैसे लिख सकते हो? लिख सकते हो when good X is inferior, substitution, there is a, a, a fall in the price will lead to in substitution effect, it will increase the quantity demanded, income effect decrease the quantity demanded, and overall effect will be increase in the quantity demanded because the effect of uh, the income effect has more power compared to substitution effect. That's it. ये power वाला चीज नहीं भी लिखोगे तो ठीक है, they just want three distinct answers. Giffen का बताओ, पूर्वी बोलो।
मैम गिफन में if the price decreases तो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट भी नेगेटिव होगा, demand will increase. Uh, income effect,
Very good. Don't you think that substitution effect will be negative in all cases, that it will be the quantity demanded will increase in all the cases?
yes.
है ना? It will, right? So it will increase in all the cases. फिर इनकम इफेक्ट बताओ।
Income effect में uh, the demand will
हम्म, हम्म,
the demand will decrease.
क्योंकि गिफन है, इससे सस्ता गुड मार्केट में है ही नहीं, तो even if the price is falling, income effect is what कि इनकम इंक्रीज होने से आप इंफीरियर गुड कम कंज्यूम करते हो, तो ये इंफीरियर ऑफ इंफीरियर है, है ना?
हाँ,
तो यहाँ पे भी it will decrease the demand. Giffen good is a part of inferior good only, but what is the difference between inferior and Giffen is that in inferior good के केस में your substitution effect has more power, but in Giffen good के केस में your inferior good, uh, income effect has more power because इतना inferior है वो, inferior of inferior है कि उसमें income effect का कुछ इफेक्ट ही मतलब बहुत ज्यादा होता है कि एज एन उससे उसको आप कैसे किसी और से आप सब्स्टिट्यूट भी नहीं कर सकते, ना ही आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, है ना? तो ओवरऑल आपका क्या होगा, demand will go down, it will be negative net effect. ठीक है, नेक्स्ट बोलो नॉर्मल गुड का, अगर कंफ्यूजन लगे तो पूछ लेना। इन नॉर्मल गुड का अगेन नॉर्मल गुड के लिए इनकम इफेक्ट क्या होता है?
नॉर्मल गुड के लिए तो क्या होगा? नेगेटिव ही होगा ना, ऑब्वियसली दोनों तरीके नॉर्मल है तो इनकम बढ़ने से we will, हम लोग क्या बोल रहे हैं, price of good X is going down, purchasing power is increasing, we will consume more of X when it's normal. तो पॉजिटिव दोनों इंक्रीज होगा तो यहाँ पे भी it's obviously increasing. Got it? देख लो, ये एक्सप्लेनेशन मैंने एक क्लास में बहुत अच्छे से कराया है। I think it might be in one of your videos, I don't remember. Any doubt please ask right now. State whether following goods are substitutes or complements and also state the sign of cross price elasticity. Petrol and car क्या होता है? स्टेट बोला है, स्टेट। स्टेट में जो बच्चा बैठ के एक्सप्लेन कर रहा है उससे बड़ा बेवकूफ इंसान कोई नहीं है। स्टेट मतलब आपको खाली स्टेट करना है, सेंटेंस में आपको लिखना है petrol and cars are dash goods, complementary या substitutes. Complementary very good, complementary goods है। और क्रॉस प्राइस इलास्टिसिटी क्या होता है? अगर पेट्रोल का प्राइस बढ़ेगा quantity of car will go down, तो cross price elasticity is negative. Buses and cars are substitutes, आप दोनों चीज से तो जा नहीं सकते हो, सो इसका cross price is positive. Very easy, but exam pressure में स्टूडेंट्स मेक मिस्टेक here. चलो नेक्स्ट आ जाओ। जब एक्सप्लेन बोलते हैं तो एक्सप्लेन किया जाता है, खाली एक लाइन नहीं, लाइन लिख के उसको एक्सप्लेन किया जाता है। Impact of indirect tax on industry level of output and price. Impact of indirect tax on industry level of output and price. Unmute करके बोलो। इनडायरेक्ट टैक्स मतलब जैसे जीएसटी हो गया, सेल्स टैक्स, एंटरटेनमेंट टैक्स, ये सारी चीजें जो पहले होते थे, अभी से जीएसटी बोलते हैं अपने। तो इफेक्ट ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है on industry level of output? हम लोगों ने क्या, हमने इनडायरेक्ट टैक्स ही पढ़ा है। सप्लाई कर्व क्या होता था उसकी वजह से? शिफ्ट अपवर्ड्स, लेफ्ट, है ना? तो इसकी वजह से डिमांड क्या होता था, मतलब आउटपुट क्या होता है? बोलो, हाँ बोलो कृषा, गो अहेड।
सप्लाई कम होगा, प्राइसेस बढ़ेगा और आउटपुट फॉल होगा, तो डिमांड will decrease.
Output के लिए बोलना है specifically, so output will decrease, price will rise. आपको बेसिकली क्या लिखना है? Imposing indirect tax will lead to shift, shift in the supply curve upwards, leftwards, कुछ भी बोल सकते हो, which will lead to fall in output and increase in price. ठीक है, got it? Comment on how such a tax will affect the amount of consumer and producer surplus. Consumer surplus क्या होता था? Increase, decrease. Producer surplus क्या होता था? Increase, decrease. And सम, समझाने बोला है तो बोलो कैसे बोलोगे? बोलो जल्दी, वर्ड्स में समझाना है जो चीज आप लोग diagrammatically dead weight, weight welfare loss वाला चीज समझाते थे। कंज्यूमर सरप्लस भी फॉल होगा, प्रोड्यूसर दोनों फॉल होता था ना, तभी तो गवर्नमेंट सरप्लस पॉजिटिव होता है। क्यों होता है? रीजन, रीजन ये होता है consumer surplus is what? Price into या एमआर इनटू क्वांटिटी, ऐसे बोलते हैं हम लोग। कंज्यूमर सरप्लस हम लोग कैसे निकालते थे? Let's say suppose मैं डायग्राम से अगर दिखाऊं, ये आपका डिमांड है, ठीक है। तो अभी what was consumer surplus, can anyone tell me कैसे निकालते थे कंज्यूमर सरप्लस? दोनों दो चीज माइनस करके निकालते थे। Total, very good, utility minus total expenditure. अब टोटल यूटिलिटी कैसे निकलता था? MR into quantity and ये होता है आपका price into quantity. Now what is happening, your price is increasing but quantity is decreasing. So for lower amount of goods that you are consuming, you are paying a higher value. So your consumer surplus will go down. ठीक है, your consumer surplus will go down. ये चीज एक्सप्लेन करना है क्यों? क्योंकि ये आपका टोटल कंज्यूमर सरप्लस है। कंज्यूमर सरप्लस खाली क्या होता था? एमआर माइनस पी, ऐसे करके लिख सकते हो? नहीं, MR minus, sorry, marginal utility minus P, है ना। तो क्योंकि आपका P is increasing, no change in MU, ऐसे आप लोग लिख सकते हो, consumer surplus is equal to MU minus P, no change in MU, P is increasing, so consumer surplus overall is going down. Producer surplus कैसे निकालते हैं?
Total revenue minus total cost, this is total producer surplus. खाली प्रोड्यूसर सब, खाली प्रोड्यूसर सरप्लस निकालना होगा तो कैसे निकालोगे? I think price minus MC. Again, MC is constant, price is for uh, supplier what is happening. Although the price is increasing, but the entire price is not received by the seller or producer. Some part is given as tax to government, तो ये fall हो रहा है producer के लिए, hence producer surplus is also falling. ये formulas जब आपके fingertips पे नहीं होगा, आप नहीं कर पाओगे, आप नहीं कर पाओगे। फॉर्मूलाज, ग्राफ्स, ये आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए। क्लियर है? कैसे समझाओगे? एक एक line. Both producer surplus, consumer surplus will fall. Consumer surplus is equal to MU minus P. MU is not changing, P is increasing. तो ये हो गया। Because the price which consumer is paying higher and what producer is receiving is lower, because the gap is going to the government as a tax. That is why price over here is decreasing, here it's increasing. Why? There is a difference. Okay. Discuss what is meant by reaction function in Cournot model of duopoly and how one firm will react to perceived increase in the output of the other firm. Do you remember the graphs? Although graphs doesn't matter, चलो मैं अब ग्राफ नहीं बताऊंगी, आप लोग करके देखो। ऐसा होता था, चलो बता ही देती हूँ। ये और ये, ये ऐसे आपका दो रिएक्शन फंक्शंस होता था। सो रिएक्शन फंक्शन क्या डिटरमाइन करता है? R A and R B क्या डिटरमाइन करता है बताना? How much, what is R A? What is R A? Reaction function of firm A. It shows how much firm A will produce given the output of firm B. तो अब ये हो गया what is uh, reaction function. अब बोला है how one firm will react to a perceived increase. तो आप लोग बोलोगे if let's suppose firm A या firm B increases its output, firm A will react by producing less output, है ना? क्योंकि और तो कुछ कर नहीं सकते क्योंकि आपका क्वांटिटी फिक्स्ड है। If firm A B will increase, firm A has to decrease. इसको रीड करके बताना कोई इशू है तो। Very few candidates get got full marks in part 2 by omitting the comment of adequate reasoning. Most candidates made a reasonable attempt for question 1 and 3. देखो ये although it's easy, not difficult, graphically, mentally we know what is the answer, but we are not able to explain in words. Why? Because हमने क्या किया है, हमेशा हमने न्यूमेरिकली समझाया है। फॉर्मूला बेस समझा बहुत कम ही लोग सकते हैं जिनको फॉर्मूला जिनके फिंगर टिप्स पे होता है। चलो ये रीड करूं।
ठीक है, नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, रीड करो next question. Explain with the aid of numerical example how game theory can result in two firms setting prices that are not in their mutual interest and how agreeing to higher prices can lead to higher join. तो ये सेम एग्जाम्पल अगर आप लोग को कंपाइलर का लेना है, हम लोगों ने कंपाइलर में करा है, आप कर सकते हो। Let's suppose firm ए है, फर्म हाँ फर्म ए है, फर्म बी है, ठीक है, लो प्राइस हाई लो रखते हैं, high low, high price low price, high high रख रहे हैं 150, कुछ भी एक रैंडम नंबर्स ले लो ना, दोनों का प्रॉफिट is 150, total profit देख रहे हो 300 है, तो टोटल 300 मेंटेन रखना है, एक हाई और एक लो, तो इसको कर दो 100, इसको कर दो 200, इसका हो जाएगा लो, मतलब इसका नहीं, उल्टा लिख दिया मैंने, this is the row, ये ए है ये बी है, ठीक है, 100 200 ऐसा कुछ कर लेते हैं, ठीक है। तो अब आप लोग क्या बोलोगे कि फर्म ए के लिए, अब आपको ये एग्जाम्पल आपको पूरा लिख के समझाना है, तो आपने एग्जाम्पल लिख दिया, फिर आप कैसे समझा रहे हो, जैसे हमने कंपाइलर में समझाया। इसमें क्या है कि let's let's talk about firm A. If B is charging high, if B is charging high, तो समझो if B is charging high मतलब A will earn either 150 or 200, तो A will charge low. If B is charging low, If B is charging low, firm A will also charge low, क्योंकि इसमें इसका 80, इसको थोड़ा कम करना पड़ेगा और I think तो it will make more sense, 80 कर देते हैं, ठीक है। तो firm A will charge low, तो फर्म ए का डोमिनेंट सिनेरियो या डोमिनेंट स्ट्रेटेजी क्या आ रहा है? लो। फर्म ए का डोमिनेंट स्ट्रेटेजी क्या आ रहा है? लो। सिमिलरली एक ये हो गया, फिर बी का समझाओ, if A will charge high, B will charge low because 200 earn करेगा वो वैसे करके, ठीक है। If A is charging high, uh, if B is charging high, sorry, if A is charging high, B will charge low क्योंकि 200 अर्न करेगा। If A will charge low, B will charge low because वो 100 अर्न करेगा अगेन। तो ऐसे करके आप लोग इसका बता दोगे। Um, तो बी का डोमिनेंट स्ट्रेटेजी हो गया लो। नाउ दोनों का डोमिनेंट स्ट्रेटेजी लो लो है, <clears throat> so both are charging low and earning a profit of 100 and 100. If both would have mutually decided and agreed, they would have both earned 150 and 150, which is higher profit. Both would have made good profits. But now since both are not colliding या फिर not discussing, mutual agreement नहीं है, तो both are making, this is your game theory. ठीक है, ये पूरा आपको समझाना है, रीड कर लो। इन्होंने कुछ और एग्जाम्पल लिया होगा, थोड़ा डिफरेंट देख लो, इसको रीड करो। आप अब बोलोगे कृषा, अब तुम बोलोगे कि मैम 5 मार्क्स के लिए इतना लिखना है, क्या आपको 5 मार्क्स में इतना मिलेगा? बताओ, 2-3 लाइंस में आपको 5 मार्क्स तो नहीं मिलेगा। आपको एग्जाम्पल पहले तो समझाना है कि let's suppose there are 2 firms X and Y, both are charging either the low price और हाई प्राइस। Um, टेबल बना दिया, फिर टेबल समझा दिया कि रीड कैसे करना है टेबल को, कि these are profits, for example 5,12, ये वाला सेल समझा दिया कि इसका मीनिंग क्या है, 5 मिलियन। देखो यहाँ पे इन्होंने लिख दिया है, अगर आप ऐसे लिख रहे हो तो गुड, अगर आप मैंने जैसे लिखा वैसे लिख रहे हो तो एक, एक पर्टिकुलर वैल्यू को समझा दिया, समझा दिया। अब उसके बाद एक एक करके डोमिनेंट स्ट्रेटजी बताया, ए का बताया, बी का बताया। इन्होंने खाली ऐसे लिखा है, बट हमें तो पूरा समझा के बोल रहे हैं ना कि if B is charging this much, A will charge this, if B is charging this much, A will charge this. ठीक है, so low is the dominant strategy for A. Similarly we will by symmetry we can see same applies for B. Hence both dominant strategy is low and low. तो आपका नैश इक्विलिब्रियम वर्ड आप बोल सकते हो is attained at low and low, but अगर दोनों कल्यूड करते तो दोनों को इतना प्रॉफिट्स मिलता। Not collude word is wrong, cooperate करना, म्यूचुअल अग्रीमेंट करना, ठीक है। Very simple, easy, 5 on 5 marks. आ जाओ नेक्स्ट।
Explain whether gross national income is greater or less. समझ रही हो ना, अब आप लोग को समझ आ रहा है ना कि कैसे आंसर करना है। जब स्टेट बोला जाए लिखना है, डिस्क्राइब एक्सप्लेन बोला जाए तो उसको इलेबोरेट करना है। Explain whether gross national income is greater or less than GDP if a country has negative net property income from abroad. कौन बताएगा ये? Negative net income from abroad है तो national income will be lower than gross domestic, formula लिख दिया, वेरी गुड। ये वाला बोलो तो ये आपका लोअर होगा, नेगेटिव होगा, मतलब लोअर होगा। नेक्स्ट वाला बताओ, समझाना है, एक्सप्लेन वर्ड है, स्टेट नहीं है, तो वो पूरा समझाना है कि negative net property income from abroad का मीनिंग क्या है। That property income जितना बाहर जा रहा है अ, उससे कम वापस आ रहा है, ठीक है। The receipts are lower than the expense, payments, कुछ भी बोल सकते हो। Explain why an increase in nominal GDP can be associated with fall in real GDP.
बोलो। Output has fallen but price has risen. Okay, so if output has fallen, your very good. तो ये चीज तुमने लिख दिया कि increase in nominal GDP is associated with a fall in real national income if output has fallen and price has risen. Why? You need to explain it. कैसे explain करोगे? Since output has fallen, real GDP will fall, but price has risen, so nominal. But एक चीज ना तुमने बहुत सही नहीं बोला है पूर्वी, आपको proportion भी बताना है। What if the fall in output was higher, the proportion, the nominal GDP would have fallen. You have to actually talk about GDP deflator here. GDP deflator का फॉर्मूला याद है क्या होता है? How do you relate real GDP, nominal GDP and GDP deflator? ये बताओ, अनम्यूट करके। Very good. Nominal GDP by real GDP. आप क्या बोल रहे हो कि नॉमिनल जीडीपी इंक्रीज हुआ है एंड ये फॉल हुआ है, तो ओवरऑल ये पूरा इंक्रीज हुआ है, तो आप बोल रहे हो real GDP has increased. That is what you are saying, that real GDP is greater than, सही बोल रहे हैं, जीडीपी is greater, real आपका जो जीडीपी डिफ्लेटर है that's going up, है ना? GDP deflator is going up, your real national income is going down, your re-, real income is going down. GDP deflator has increased. That is what I am saying. Real GDP, GDP deflator is has increased compared to nominal GDP, and that is why it's, तो आप दोनों तीनों चीज लिख देना क्योंकि the word explanation is there. Explain how gross GDP, gross domestic product deflator, GDP deflator differs from consumer price index. तो GDP deflator का फॉर्मूला लिख देंगे that GDP deflator measures what? But how is it different?
Index of all the domestic uh, price index of all the domestically produced goods and services.
Hmm. ठीक है, and consumer price index?
They only include the basic basket uh, goods of the consumers.
Okay, so GDP deflator measures the change in the price of all the components of GDP. What are the components? C plus I plus G plus your uh, X minus M. So you will say that GDP deflator considers change in the price of all the components of GDP, consumption, investment, government expenditure, exports and imports. Whereas CPI only considers the change in price in the consumer expenditure. तो खाली जनरल बास्केट लिखने से मार्क्स नहीं मिलेगा। This is the exact difference that they are looking for. Got it? Clear? This was a good question. Next, explain why real GDP per capita can decrease even if the population is falling. Per capita कैसे निकालते हैं? Real, real GDP by population. Real GDP by population will give you per capita. So even though the population is falling, real GDP has fallen more. है ना? The fall in real GDP, correct. The fall in real GDP is larger than the fall, correct, Krisha, the fall in real GDP has fallen more, proportionately more than the fall in population, hence your per capita is going down. Explain why value of import is entered as negative value when calculating GDP. तो इसमें आप कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का बात करोगे कि consumption expenditure, investment expenditure, government expenditure includes. To avoid double counting is just one thing. खाली इसका मत बोलना, all these three can include the expenditure made abroad. ठीक है, कुछ imports करें and made abroad. ठीक है, so it includes the expenditure made abroad. Import करे होंगे तो expenditure abroad में ही किया होगा, है ना?
Ma'am, इसमें डबल काउंटिंग कैसे आएगा मतलब it's just because it's produced in abroad, right? इसमें डबल काउंटिंग कैसे?
आप इस क्यों भाई, तुमने जीडीपी निकाला है, डोमेस्टिक प्रोडक्ट निकाला है, तो तुम
हाँ, तो that's not domestic product. इसके लिए we are excluding, but uh,
हाँ मतलब Krisha correct, double counting word is wrong. हाँ डबल काउंटिंग नहीं यूज करना चाहिए, सही बोल रहे हो तुम पूर्वी।
The word double counting का मीनिंग गलत है, हाँ, इसीलिए मैंने कृषा को बोला डबल काउंट। हाँ, but your logic is correct कि डबल काउंटिंग तो है ही नहीं ना इधर, डबल काउंटिंग है ही नहीं Purvi, correct correct, double counting नहीं है, हम लोग को इंपोर्ट्स लेना ही नहीं है ना, इंपोर्ट्स माइनस करना है, तो डबल काउंटिंग वाला चीज नहीं है। यहाँ पे इन तीनों में आप बोलोगे कि some element of import is there, import import expenditure तीनों में है, बट हम लोग क्या कर रहे हैं, only domestically produced goods and services का निकाल रहे हैं, तो we will subtract the imports. इन्होंने भी I think अपने सोल्यूशन में डबल काउंटिंग वर्ड लिखा है। Actually why they say double counting, you know, because um, word is not correctly used here, but you can say they will not deduct marks, so it's fine. Next आ जाओ 33, रीड करो। A new coffee shop chain called Superior, ये तुम लोग रीड करो, इसका मुझे पॉइंट्स बताना, मैं आ रही हूँ, ये थोड़ा हाई ऑर्डर क्वेश्चन है।
चलो, you guys have written answers in the chat box. A new coffee shop chain called Superior enters the retail coffee market that is monopolistically competitive market. It aims to charge significantly above the industry average per cup of coffee consumed in its shops. Explain how it may differentiate its product to make excess profit in the short run. तो अगेन मोनोपोलिस्टिकली कॉम्पिटिटिव है तो एक्सेस प्रॉफिट के लिए उसको क्या करना पड़ेगा? एडवर्टाइज, मतलब नॉन प्राइस, तो आपको वो वर्ड यूज करना है, नॉन प्राइस थिंग्स, जो भी इनिशिएटिव्स उसको लेने पड़ेंगे। It aims to charge significantly above the industry. तो क्योंकि वो प्राइस, उसका प्राइस पॉइंट हाई है, तो उसको नॉन प्राइस इनिशिएटिव्स या नॉन प्राइस एक्टिविटीज में इंडल्ज होना पड़ेगा, राइट? तो इसके लिए वो क्या-क्या कर सकता है? क्वालिटी, कॉफी जो बनाते हैं उनको क्या बोलते हैं, कॉफी जो बरिस्टा बोलते हैं जो भी, तो they need to be very very efficient and very qualified, very very qualified and efficient in their work, so that the coffee they are making is very nice and it stands out than the coffee which other people are offering. Consumer experience हो गया, quality हो गया, entertainment like karaoke, ये ठीक है, this should come towards the end. First you need to talk about the quality of the product. Um, ठीक है, so environment, Purvi, that entire point is one. ठीक है, I don't think complimentary pastry is a good, uh, good example. Um, और क्या बोल सकते हैं, ब्रांड इमेज को लग्जरियस बनाना है, ठीक है, वेरी गुड। कस्टमाइज कॉफी, हाँ ठीक है, ये सब लिख सकते हैं, ठीक है। तो साइड आइटम्स का भी क्वालिटी इंप्रूव करना है, ओवरऑल एक्सपीरियंस कॉफी कंजम्पशन का बहुत अच्छा करना है। Okay, assume that the coffee chain Superior succeeds in making coffee chain Superior succeeds in making excess profit in the short run. Discuss what is likely to happen to its demand, price and output over the longer term. तो शॉर्ट रन में वो एक्सेस प्रॉफिट कमा रहे हैं, बट लॉन्गर टर्म में क्या होगा? नहीं, इस क्वेश्चन में तो आप रेफरेंसिंग नहीं दोगे इस फर्स्ट पार्ट में। हाँ, you can give referencing, you can give referencing, you can, जहां पे आपका मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन वाला है वो आप दे सकते हो, दे सकते हैं। मैं होती तो मैं हर क्वेश्चन में रेफरेंसिंग देती, ठीक है। This should not be the question any more. Long term में बैरियर्स ऑफ एंट्री नहीं है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, there will be new, new entrants who will be coming in, सब giving same similar kind of products, similar kind of services. Existing suppliers will improve their quality, try to give this much that kind of service. तो इससे क्या होगा, they, their demand they will lose to other competition and this will result in reduction in, in their demand, normal profits will be earned. ये पूरा आपको समझा देना है, ठीक है। Monetarist school argues that money supply increases can result in short-term trade-off between inflation and unemployment, but that such a trade-off does not exist in the long run. Explain the economic reasoning that monetarists use to justify the argument. तो monetarists क्या बोल रहे हैं कि मनी सप्लाई अगर इंक्रीज होता है, शॉर्ट रन में ट्रेड ऑफ होगा इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट में, but such a trade off is not existing in the long run. मतलब या तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो ये कम होगा, ये कम होगा तो ये बढ़ेगा।
ये क्या बोलेंगे? मॉनेटरिस्ट का क्या होता है कि अपने आप मार्केट इक्विलिब्रियम अटेन करता है, मॉनेटरिस्ट ये बोलते हैं, राइट? तो शॉर्ट रन क्या होता है? एक वर्ड हम लोग यूज करते हैं शॉर्ट रन में टू कंपेयर इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट कम नहीं हो रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ता है actually. Money illusion that real wages rise, very good, this is a good good line. और there is one more word, wages are in the short run, wages are sticky, sticky wages, sticky wages हमने पढ़ा है, याद करो, है ना? तो उससे क्या होता है, अगर इन्फ्लेशन रेट बढ़ता है, एमएस इंक्रीज होने का क्या मतलब है? मनी सप्लाई इंक्रीज होने का मतलब है कि there is expansionary policy happening in the market, in the economy. तो एक्सपेंशनरी पॉलिसी हो रहा है, और एक्सपेंशनरी पॉलिसी होता है तो इन्फ्लेशन इंक्रीज होता है। मनी सप्लाई बढ़ गया ना, लोगों के पास पैसा आ गया, लोग स्पेंड करेंगे, प्राइस बढ़ेगा गुड्स एंड सर्विसेज का, इन्फ्लेशन होगा। अब इन्फ्लेशन होने का मतलब मेरा जो रियल वेज है will go down, है ना, है ना, real wage will go down, firms का प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, रियल वेज कम हो रहा है, तो फर्म्स क्या करेंगे एक्स्ट्रा, क्योंकि प्राइस इंक्रीज हो रहा है, डिमांड बढ़ रहा है, तो फर्म्स का प्रॉफिट हो रहा है, but real wage is going down, क्योंकि आपका wage is not changing, wages की वेज आपका सेम है, तो फर्म्स का प्रॉफिट वो और वर्कर्स हायर करेंगे। सो शॉर्ट रन में आपका क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगा। That is what is happening, trade off, एक बढ़ रहा है दूसरा कम हो रहा है, ठीक है, Phillips curve. However, what will happen long term में, वर्कर्स क्या करेंगे, शॉर्ट रन में स्टिकी है, लॉन्ग रन में स्टिकी थोड़ी है। Very good Purvi, they will demand higher wages. So since workers will demand higher wages, अब आपका वो स्टिकीनेस नहीं रहेगा, they will demand. सो अब अगर लॉन्ग रन में बात करें हम लोग, वो ट्रेड ऑफ नहीं रहता है, क्योंकि as your money supply increases, ठीक है, your unemployment is reducing, people are working, but people will demand higher, workers will demand higher wages with the rise in the inflation. तो उन लोग को अब रियल वेज रेट इंक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर रियल वेज रेट इंक्रीज करना पड़ेगा तो उसकी वजह से क्या होगा, दोबारा से, uh, there will not be employ, unemployment rate कम नहीं होगा, क्योंकि अब आपको रियल वेज बढ़ाना है तो फर्म्स को और वेजेस देने पड़ेंगे, तो वो उतने वर्कर्स को हायर नहीं कर सकता है।
है ना? तो इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं, मैंने क्या बोला था स्टार्टिंग में, monetarists believe in what, equilibrium. यहाँ पे इक्विलिब्रियम हम लोग का क्या होता है, रिमेम्बर हम लोग ऐसे लिखते थे नेचुरल रेट यूएन, जो हम लोग वो ग्राफ में ये यूएन बनाते थे, natural rate of unemployment will be achieved. ठीक है, तो खाली इन्फ्लेशन चेंज होगा बट अनएम्प्लॉयमेंट चेंज नहीं होगा in the long run. Stickiness खाली शॉर्ट रन में होता है, शॉर्ट रन में रियल वेजेस आर स्टिकी, आप नहीं डिमांड कर सकते, बट लॉन्ग रन में आप कर रहे हो। Correct, real wages will adjust, very good Krisha. ठीक है, तो ये पूरा आपको अच्छे से समझाना है। नेक्स्ट आ जाओ, discuss how a country and its, तो या, या आप लोग रीड कर लेना अपने टाइम पे। Discuss how a country and its consumers, तो एक एक करके कैसे कैसे हम लोगों ने लिखा। पहले आप मॉनेटरी स्कूल का बताओ कि वो क्या बोलते हैं, फिर शॉर्ट रन में समझाओ कि what do you mean by trade off, real wages are sticky and how it affects, तो ये शॉर्ट रन का पूरा हो गया। Then long run का बताओ कि कैसे the workers will demand higher wages and उसका क्या इम्पैक्ट होगा, वो कैसे होगा, and now there is no trade off, they can only impact the inflation, तो वो वाला आपको पूरा लिखना है। Discuss how a country and its consumers can benefit from international trade. Specialization वाला पूरा पॉइंट्स लिखना है आपको। एंड ट्रेड होने से क्या होगा बोलो, इकोनॉमीज ऑफ स्केल होगा, हम लोग जिस चीज में अच्छे हैं हम लोग वो चीज बनाएँगे, आर एन डी होगा, ट्रेड बढ़ेगा, exchange of goods and services बढ़ेगा, तो उससे कंज्यूमर्स के लिए क्या बेनिफिट होगा। कंट्री के लिए भी बोला है और कंज्यूमर्स के लिए भी बोला है, टू मार्क्स टू मार्क्स। तो कंज्यूमर्स के लिए क्या होगा, वेराइटी इंक्रीज होगा, very good, specialization, economies of scale, competition will increase. अगर पहले मोनोपोली था तो अभी ओलिगोपोली हो जाएगा, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन हो जाएगा, ठीक है। एफिशिएंसी इंक्रीज होगा ऑफ डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स, क्योंकि अगर बाहर की गुड्स आप कंज्यूम कर रहे हो तो उससे क्या होगा, वेरी गुड एफिशिएंसी पूर्वी, तो आपको उसको पूरा समझाना है कि कैसे एफिशिएंसी होगा, ठीक है। स्पेशलाइजेशन, इकोनॉमीज ऑफ स्केल कैसे आ रहा है वो भी समझाना है, क्योंकि स्पेशलाइजेशन है तो आपका long run average cost will go down slowly and so economies of scale will happen, ठीक है, ये पूरा आपको समझाना है। Discuss how a multinational insurance business can benefit from globalization and different ways that it can expand its business internationally. तो एक इंश-, अब ये जो आपने पार्ट वन में लिखा उसी को पार्ट टू में लेके बताओ कि क्या-क्या बोल सकते हैं। तो मल्टीनेशनल इंश्योरेंस कंपनी जो है वो कैसे ऑपरेट करेगा in different countries, different countries will have different kinds of risks, ठीक है।
Very good. तो अगर मैं insurance company, life insurance company, I am present in let's suppose India and nearby countries, Nepal, Sri Lanka, then you this मतलब all the nearby countries which are there. Um, let's say you are also present in Bangladesh and uh, Bhutan and all the nearby uh, which countries and states and every places you are present, तो उससे आपका स्प्रेड होगा रिस्क, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा चीज है कि risk should be spread out. हाँ, आप बहुत लोगों को इंश्योर कर रहे हो लॉ ऑफ लार्ज नंबर्स के अकॉर्डिंग, बट स्प्रेड होगा रिस्क। उसकी वजह से क्या एडवांटेज होगा? कॉस्ट will reduce, ठीक है। कॉस्ट आप कैसे रिड्यूस कर सकते हो? उन कंट्रीज में जहाँ पे लेबर चीप है वहां से आप लेबर उठा सकते हो। इंश्योरेंस कंपनी का क्या लेबर है? सेल्स एजेंट्स हैं, बैक एंड ऑफिसेज हैं, टैक्सेशन का बेनिफिट्स ले सकता है वो जहाँ पे टैक्सेस कम है, ठीक है। आउटसोर्स कर सकता है अपना activities like administration, maintenance and service and वो सारी चीजों को वो आउटसोर्स कर सकता है, उससे इकोनॉमीज ऑफ स्केल आएगा, स्पेशलिस्ट स्पेशलाइजेशन होगा, spread of risk, diversification of risk, और and how it can establish a presence by opening subsidiaries in other, entering into merging, जैसे टाटा AIG, अभी तो it, it has gone into Accenture, but Tata AIG है, तो Tata and AIG merged, Tata AIA they merged, ICICI Prudential, ICICI and Prudential merged. So वो mergers के through you can enter the different countries, or you can enter through takeovers, or you can uh, open your subsidiaries over there. तो वो आपको बोलना है। How बोले तो आपको पूरा समझाना है। Identify the factors that may affect how a multinational expands its um, international business. So what are the factors? Government, ठीक है, taxation structure, costs, फिर availability of labor अगर आप बाहर खोल रहे हो, cultural barrier, legal barrier, और क्या क्या हो सकते हैं बताओ, regulations, ठीक है, ये सारे चीजें आपको बतानी है। गॉट it? कैसे अप्रोच करना है क्वेश्चंस को, एक्सप्लेन। ये हायर ऑर्डर क्वेश्चंस जो होते हैं इसमें आपको बहुत सोचना पड़ेगा, but always try to relate. जो पॉइंट्स आपने इसमें बोले उसमें सेम बोले हैं, but relating it to the insurance company. If you are not relating it to the insurance company, you will not get the marks. आ जाओ, explain how in an open economy with perfect capital mobility and expansionary monetary policy has differing effect on outcome and employment depending on whether they are fixed or floating exchange rate regime. तीन चीज है, चार चीज है, open economy and perfect mobility, how it has impact on output and employment under fixed and floating. चार चीजें हैं।
Open economy मतलब we are dealing with the other economies. Perfect capital mobility का क्या मतलब है कि इंडिया का कैपिटल यूएस जा रहा है, यूएस का कैपिटल इंडिया आ रहा है। एंड इसमें ना एक वर्ड इन्होंने यूज करा है परफेक्ट। जब ये वर्ड परफेक्ट यूज करा है ना, इसका मीनिंग समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया में क्या होगा अगर इंटरेस्ट रेट कम होगा या मान लो इंटरेस्ट रेट ज्यादा होगा तो hot money will come in India, ठीक है। तो इंटरेस्ट रेट ज्यादा होने का बेनिफिट इंडिया को मिल रहा है, इंडिया में पूरा हॉट मनी आ रहा है। बट परफेक्ट मोबिलिटी की वजह से क्या होता है कि interest rate in India should remain same as world wide. तो वो परफेक्ट कैपिटल मोबिलिटी उस केस में होता है कि सेम है तो अब जो भी, तो डोमेस्टिक इंटरेस्ट रेट जो होगा that needs to be same as the world interest rate. Got it? अब ओपन इकोनॉमी है and we are performing an expansionary monetary policy. कैसे? मनी सप्लाई इंक्रीज करके या डोमेस्टिक रेट डिक्रीज करके, दो चीजों से ही हम मॉनेटरी पॉलिसी ले सकते हैं, मनी सप्लाई इंक्रीज या इंटरेस्ट रेट कम करके, ठीक है। अब फ्लोटिंग रेट में बताओ क्या होगा और फिक्स्ड रेट में। पहले फ्लोटिंग रेट का बात करते हैं। इंटरेस्ट रेट आपने कम कर दिया, फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट का बात करो। मॉनेटरी पॉलिसी की वजह से एक्सपेंशनरी आपका exchange rate will increase, as in increase as in आपका एक्सचेंज रेट will depreciate, ठीक है। Since there will be a depreciation, आप क्या करोगे? या फिर अगर हम लोग वाइसा वर्सा बोले, क्योंकि आपने मनी सप्लाई इंक्रीज किया है या इंटरेस्ट रेट आपने कम किया है, आपका पैसा बाहर जाएगा। वेरी गुड, नहीं गलत बोला है प्रिशा ने। Imports will increase, exports will, exports will decrease, outflow of capital will happen. Interest rate कम हो रहा है ना Krisha, and MS is increasing, money supply बढ़े तो आप इंपोर्ट करोगे ना, पैसा ज्यादा आ गया आपके पास, और इंटरेस्ट रेट कम हो गया तो बाहर की कंट्री में जाके इंटरेस्ट रेट लगाओगे अपना, तो आपका आउटफ्लो होगा। आउटफ्लो होने की वजह से फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट है तो आपका domestic currency will depreciate, depreciate, depreciate. Once it's depreciating again, since the exchange rate is depreciating, again imports will decrease, exports will increase since it's depreciating.
This will lead to output increase, employment increase, ठीक है? एंड आउटपुट इंक्रीज तो होगा, बट एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज तभी होगा जब आप full potential, full employment level से नीचे काम कर रहे हो। एक होता है फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल, पढ़ा है हमने, वाई ई, रिमेम्बर जब हम लोग ग्राफ बना रहे थे तो एक वाई ई था, तो जब आप वाई ई से नीचे काम करते हो तो ही आपका एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होता है। तो this is under floating rate. अब अंडर फिक्स्ड रेट में क्या होगा? सेम चीज वापस से रिपीट करेंगे, interest rate falling but central bank will intervene to maintain the same level of exchange rate and to main क्या होता है, interest rate going down, exchange rate will go down. Exchange rate को सेम रखने के लिए सेंट्रल बैंक क्या करेगा, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में डोमेस्टिक करेंसी बाय करेगा कि sell? Domestic currency withdraw reserves, very good Purvi, withdraw reserves करना पड़ेगा उसको। If depreciation is happening, to control depreciation of foreign exchange rate, withdraw करना पड़ेगा रिजर्व्स, सपोज यूएस डॉलर्स या गोल्ड, उसको बेच के डोमेस्टिक करेंसी खरीदना पड़ेगा। Again this will mean what, कि जो इनिशियली हमने एक्सपेंशन करा था मॉनेटरी पॉलिसी यूज करके, उस, उससे आपका क्या हुआ, फॉरेन रिजर्व्स आपने चेंज किया and all that, domestic currency आपने आप लेके आए, तो domestic interest rate and output will remain unaffected, it will not affect much. So expansionary monetary policy useful कब होता है? फ्लोटिंग रेट में ज्यादा यूजफुल होता है compare to fixed exchange rate. Got it? क्योंकि फिक्स्ड में तो गवर्नमेंट उसको, आपने मॉनेटरी पॉलिसी ले लिया बट गवर्नमेंट फिक्स्ड रखता है ना, तो वो क्या करेगा, आपने इंटरेस्ट रेट को कम किया, इसके वजह से डेप्रिसिएशन हुआ, डेप्रिसिएशन की वजह से उसने अप्रिशिएट कराने के लिए अपना करेंसी का डिमांड बढ़ाया मार्केट में by withdrawing reserve, buying INR, INR खरीदा, एंड वो जो पूरा प्रोसेस था कि हमें आउटपुट इंक्रीज कराना था वो इंक्रीज हुआ ही नहीं because of this process. ठीक है, effect is not much. Yes Purvi,
Ma'am, जो आपने परफेक्ट कैपिटल मोबिलिटी के लिए बोला था ना कि इंटरेस्ट रेट सेम रखना है, तो how are they decreasing it?
Decrease कर सकते हो आप, इंक्रीज नहीं कर सकते। It should be constrained at the maximum, that is the maximum, you can not go above that.
Okay.
Explain how in an open economy perfect capital mobility, expansionary fiscal policy. अब fiscal policy का बात कर रहे हैं, has differing effect on, तो अब fiscal policy से क्या होता है, किस तरीके से करते हैं, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ाना या फिर टैक्सेशंस कम करना।
ठीक है, तो कैसे गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ता है? गवर्नमेंट क्या करता है एक्सपेंशनरी पॉलिसी में? बोरो करता है। ठीक है, बोरो करता है तो वो कैसे बोरो करेगा? इंटरेस्ट रेट को क्या करना पड़ेगा उसको बोरो करने के लिए? मेरे से पैसा वेरी गुड इंक्रीज करना पड़ेगा। मेरे से पैसा बोरो कर रहा है ना गवर्नमेंट, तो मेरे को बेच रहा है अपना बॉन्ड्स, तो मेरे को अपना बॉन्ड्स बेच रहा है तो मैं बॉन्ड्स क्यों खरीदूँगी जब इंटरेस्ट रेट बॉन्ड्स में मुझे ज्यादा मिल रहा है? तो इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होगा। अब अगेन इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा था, फ्लोटिंग रेट पे आ जाओ, huge capital money will come in interest rate increase होने की वजह से। अप्रिसिएशन होगा डोमेस्टिक करेंसी में क्योंकि कैपिटल आ रहा है, इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो गया। ये शॉर्ट टर्म है, याद रखना। एक्स विल इंक्रीज, एक्सपोर्ट्स आपके नहीं, सॉरी, हाँ, huge money is coming in, appreciation हो रहा है। हमारा मनी अप्रिशिएट होने का मतलब कि लोग हमसे कम एक्सपोर्ट करेंगे और इंपोर्ट्स हमारा बढ़ जाएगा। पहले था 80 rupees is equal to one dollar, अभी 70 हो गया, तो आई विल इंपोर्ट मोर। ठीक है, अब इसके वजह से output will again go down. Government ने बोरो किया आउटपुट इंक्रीज करने, बट ये जो बाकी प्रोसेस हुआ उसकी वजह से output is going down, so it will remain unchanged. अब फिक्स्ड में आ जाओ। फिक्स्ड के केस में अगेन मान लो इंटरेस्ट रेट बढ़ा तो अप्रिसिएट होना चाहिए था डोमेस्टिक करेंसी, बट गवर्नमेंट ने अप्रिशिएट होने नहीं दिया क्योंकि उन्होंने रिजर्व्स इंक्रीज किया by buying, by what, by selling domestic currency, उसने बाय किया, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स को बढ़ाया, डोमेस्टिक मनी सप्लाई उससे क्या होगा, इंक्रीज। मैंने सेल कर दिया ना डोमेस्टिक करेंसी, तो इसके वजह से क्या होगा, domestic output will go up. ठीक है, तो when fiscal policy is there, fixed exchange rate helps better. ये आपको पूरा समझाना है। I think they have also written very nicely, all can go and read that as well. 36 आप लोग ये रीड कर सकते हो, कोई डाउट है तो पूछो, करो इसको रीड।
Clear? चलो guys, let's do it till here. I hope you guys are now understanding how to, you know, answer these questions. एक सेशन मैं और रखूंगी, don't worry, in this week, Saturday Sunday तो है ही आप लोगों को क्लास। एंड बस यही है, अच्छे से पढ़ो, कोई भी दिक्कत है तो मुझे बताना, ठीक है? Bye bye, thank you.